Good morning student, how are you? Hindi की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है।
ओके, नेक्स्ट है स्टूडेंट, चैप्टर हमारा फोर्थ, संयुक्त अक्षर तथा संयुक्त व्यंजन। संयुक्त अक्षर क्या होते हैं बच्चों? संयुक्त का अर्थ होता है जुड़ा हुआ। जब दो व्यंजन, व्यंजन आपने मात्राओं में पहले पढ़ा है कि क ख व्यंजन होते हैं, तो एक नया व्यंजन वर्ण बन जाता है, इसे संयुक्त अक्षर कहते हैं। जैसे त प्लस र त्र, क प्लस श क्ष, स प्लस र श्र, ज प्लस न ज्ञ। कई बार दो व्यंजनों को जोड़ने से नया वर्ण तो नहीं बनता, पर उससे पहले वाले व्यंजन को आधा लिखकर अगले व्यंजन के साथ जोड़ दिया जाता है तो उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे च आधा च प्लस च, जैसा कि मैंने बताया कि जिस अक्षर के नीचे हलंत आ जाती है वो उसको आधा अक्षर मान लिया जाता है। आधा च प्लस च, आधा च च, बच्चा सच्चा। ऐसे ही आप बाकी शब्द पढ़ेंगे। आगे देखिए अब तक हमने क्या सीखा। दो व्यंजनों के आपस में जुड़ने से जो नया व्यंजन बनता है उसे संयुक्त अक्षर कहते हैं। जैसे अक्षर त्र ज्ञ श्र। जब दो व्यंजनों के जुड़ने से नया वर्ण नहीं बनता पर उसे अगले व्यंजन के साथ जोड़ दिया जाता है तो उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ओके स्टूडेंट, ये था हमारा लेसन नंबर फोर जो कि कंप्लीट होता है। अब हम इसकी बैक एक्सरसाइज देखेंगे। नीचे दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखिए, जैसे पत्ता पत्ता, मोहर, बिल्ली, लट्टू, चम्मच, मक्खी। नीचे दिए गए संयुक्त व्यंजनों को पहचान कर उनके दो दो शब्द बनाइए, जैसे आधा स और स का लस्सी अस्सी, भक्त, आधा क और त का वक्त रक्त, आधा त और त का पत्ता सत्ता, शुद्ध, आधा द और ध का बुद्ध बुद्धि, आधा क और ख का मक्खन मक्खियाँ, प्याज, आधा प और य का प्यारा प्याला। नीचे दिए गए शब्दों में से संयुक्त व्यंजन को रेखांकित कीजिए। संयुक्त व्यंजन कौन से हैं? जब दो व्यंजन आपस में जुड़ते हैं। देखिए, गुस्सा, गड्ढा, दिल्ली, बल्ला, गद्दा। नेक्स्ट है, स्वर तथा व्यंजनों से आरंभ होने वाले शब्दों को अलग अलग कीजिए। यहाँ कुछ स्वर वाले अक्षर दिए गए हैं और कुछ व्यंजन वाले, वो आपने लिखने हैं। स्वर वाले जैसे आम, अनार, उस्तरा, औरत, इमारत, इडली, एकतारा। व्यंजन वाले सपेरा, जानवर, हलवाई, चावल, शेर, झाड़ू, परिवार। सही वर्तनी को रेखांकित कीजिए। सही वर्तनी कौन सी है? सांप, सेंटर वाला। तितली, ख में देखिए तितली फर्स्ट वाला, ग में थर्ड वाला, घ में फ़र्स्ट वाला, ड में सेकंड वाला और च में सेकंड वाला। ये था बच्चों आज का हमारा चैप्टर फोर जो कि कंप्लीट होता है। Thank you.
Okay, thank you student, stay home, stay safe.